Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल राज Technical Analysis. आज का डेट है 4 मई 2021। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं उसका नाम है AU small finance. But video शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलता रहे। और मेरी वीडियो पूरा देखा कीजिए। अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलेगा जो आपको एनालिसिस करने में बहुत मदद करने वाला है। आप बात करते हैं मेरे चैनल की यूएसपी क्या है। मेरे चैनल की यूएसपी ये है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। इससे आपका जो प्रॉफिट है वो 80% होता है और आपका जो लॉस है वो 10 से 20% होता है, यानी कि आप ओवरऑल प्रॉफिट में ही रहते हैं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं आपको हर संडेज मंथली प्रीव्यूज़ बनाता हूँ, संडे हो या सैटरडे हो या फिर मंडे हो, बट डेफिनेटली बनाता हूँ। यानी कि जो भी मैंने पिछले महीने शेयर के ऊपर वीडियो बनाए हैं उसका इस महीने प्रीव्यू बनाकर आपको फिर से सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपडेट कराता हूँ। इससे जो भी मेरे सब्सक्राइबर है जो रेगुलरली इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं या इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं, उनको रेगुलर बेसिस के उस पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस मिलता रहता है, ताकि वो उनको एनालिसिस करने में बहुत मदद करता है। और मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कितना काम करते हैं आप मेरे कोई भी 10 वीडियोस निकाल के देख सकते हैं, आपको खुद ही पता चल जाएगा। और जो मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि सपोर्ट पे बाई करो, रेजिस्टेंस पे सेल करो और फिर से सपोर्ट पे आने तक का वेट करो। अगर आप ये स्ट्रेटजी यूज़ करेंगे आप देखेंगे आपको 80% प्रॉफिट होता है या नहीं होता है। अब बात करते हैं, आप मेरी प्लेलिस्ट में भी जाके देख सकते हैं, वहाँ पर भी मैंने कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है और जो भी शेयर के ऊपर मैं वीडियो बनाता हूँ उसकी मैपिंग एज पर कैटेगरी कर देता हूँ ताकि मेरे सब्सक्राइबर को शेयर ढूंढने में भी आसानी हो। अब मेरे चैनल पे आप कोई भी मेरे जो सब्सक्राइबर है आप कोई भी वीडियो बनवाना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूं। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर जैसे मैंने आपको बताया बात कर रहे हैं AU small finance bank, इसकी जो क्लोजिंग है आज के डेट पे 4 मई को नौ सौ पंद्रह रुपये पचास पैसे। 52 वीक लो अगर आप इसका देखेंगे तो ये था थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स रुपीज़ और 52 वीक हाई है इसका thirteen hundred fifty four rupees forty पैसे। अब आप लोग गेस कीजिए कि दिसंबर 2021, दिसंबर 2022 और दिसंबर 2023 में इसके क्या टारगेट होंगे। क्या ये वापस प-, 1.5 यानी कि 1500 से 2000 तक आएगा या नहीं आएगा? आपको क्या लगता है मेरे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइए। अब अगर हम बात करें इसके रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की, तो आप देखिए पिछले एक साल पे इसका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट 77% है, 2 ईयर पे प्लस 45.02, 3 ईयर पे प्लस 34.96, यानी कि अगर आप 3 साल से इस पे इन्वेस्ट किए हैं तो आप अभी भी पॉजिटिव में ही चल रहे हैं। अब आप लोग सोचेंगे फिर भी ये तो इतना गिर चुका है। मैंने आपको हमेशा बोला है, देखो कोई भी शेयर कितना भी अच्छा हो, फंडामेंटली कितना भी स्ट्रांग हो कंपनी, एक लेवल के बाद उसमें करेक्शन आना ही है। करेक्शन नहीं होगा तो लोग प्रॉफिट बुकिंग कैसे करेंगे, सिंपल बात है। इसके लिए मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस इंपॉर्टेंट है। कोई शेयर बढ़ रहा है करके बाई करने की गलती जो लोग करते हैं वही या तो लॉस में बेचते हैं या फिर उनको काफ़ी वेट करना पड़ता है। अब आज के डेट पे देखो अभी तक वो 1000 का सपोर्ट ले रहा था, अब उसने 900 के सपोर्ट पे आ गया है।
अब कल ये वीक इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ये हम लोग आगे बात ज़रूर करेंगे। उससे पहले हम लोग बात करते हैं कंपनी के थोड़े से कम कंपनी के ओवरव्यू के बारे में। जैसे मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, कोई भी कंपनी के ऊपर अगर आप शेयर खरीद रहे हैं या फिर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप प्लीज़ उस कंपनी के साइट पे जाइए, आपको पता होना चाहिए कि कंपनी क्या करती है, क्या सर्विसेज देती है। अब AU small finance bank जो है ये बैंकिंग फाइनेंस सेक्टर में आता है, बैंकिंग के प्राइवेट सेक्टर में है। ये 1996 में जयपुर से स्टार्ट हुआ था। स्टार्टिंग में ये started as a AU financiers यानी कि एनबीएफसी से स्टार्ट हुआ था, बट 2017 में transform to AU small financial bank हो गया। अब इनकी जो सर्विसेज है डेफिनेटली जैसे बैंकिंग सर्विसेज है ये लोग देते हैं, डिजिटल बैंकिंग है, पेमेंट्स है, पर्सनल बैंकिंग है, कार्ड्स में है, इंटरेस्ट रेट्स है, लोन्स है, बिजनेस बैंकिंग है, इंश्योरेंस भी है और इन्वेस्टमेंट भी है। तो डेफिनेटली जो सारे बैंकिंग के सर्विसेज है वही इनके भी सर्विसेज है। अब देखते हैं हमारे चैनल की इंपॉर्टेंट चीज़ जो है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। आज के डेट पे इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, पहला support eight hundred rupees, second support eight forty five, third support nine hundred और रेजिस्टेंस वन है वन थाउजेंड रुपीज़, रेजिस्टेंस टू है इलेवन हंड्रेड और रेजिस्टेंस थ्री है ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़। अब अगर आप देखेंगे ये वीक इसके लिए बहुत क्रूशियल होने वाला है क्योंकि ये टू हंड्रेड डे ईएमए के नीचे आ गया है आज इसका कैंडल, बट एज उसने टू हंड्रेड डे ईएमए छोड़ा नहीं है तो देख, देखते हैं कि ये वीक ये 200 से नीचे जाएगा, थोड़ा और करेक्शन लेगा या फिर कल से ये बाउंस बैक करेगा। अब देखिए जैसे मैंने बताया 200 डे ईएमए के नीचे है, आरएसआई ये 34 पे आ गया है। डेफिनेटली बाई ऑन करेक्शन की मेरी पर्सनल राय होगी। जैसे मैं आपको बता दूं, मैं किसी को भी बाई या सेल का रिकमेंडेशन नहीं देता, मेरे वीडियोस एजुकेशन वाइज के लिए ही हैं। अब मेरे हिसाब से आप लॉन्ग टर्म तो इस शेयर को भी रख सकते हैं क्योंकि आपने अभी तक देखा कि कैसे ये आपको प्रॉफिट दिया है लास्ट तीन साल में भी। अब टेक्निकल चार्ट्स देखिए ज़रा, ये क्या दिखा रहे हैं आपको आज। देखिए ये अभी आ गया है 200 डे ईएमए के पास। कहाँ पे है ये? 200 डे ईएमए के पास है। ये जो ब्लू लाइन है वो 200 डे ईएमए है। अभी देखिए ये इससे पहले कभी था ऑलमोस्ट, अगर आप देखेंगे इसका मैंने ऊपर से आपको नहीं दिखाया आरएसआई, ठीक है। अब क्योंकि आपको फोकस कैंडल में रहना चाहिए, आपको पता चलना चाहिए कि कैसे होता है कैंडल का काम। अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये तीन दो महीने तीन महीने के अंदर ये इसी रेंज पे था। ओके, तीन महीने में ये कितना फिफ्टी टू वीक हाई गया, तो डेफिनेटली करेक्शन लेगा। मैं आप लोगों को हमेशा बोलता हूँ कि अगर कोई शेयर स्पीड से ऐसे बढ़ा है तो उसमें करेक्शन भी तो आएगा, ठीक है। आप समझो ये चीज़ को, अगर आप ये कॉन्सेप्ट समझोगे कि सपोर्ट, ये सपोर्ट बना है, ये रेजिस्टेंस पे गया, यहाँ पे इसने सपोर्ट ले रहा था, ये रेजिस्टेंस था, फिर से इसने लिया नीचे का सपोर्ट। आप सोचिए ये चीज़ जो मैं आपको बोल रहा हूँ अपने पहले वीडियो से, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप वो चीज़ मेंटेन करना सीख जाएंगे, कॉन्सेप्ट ये वाला अगर आप फंडामेंटल यूज़ करेंगे, ये स्ट्रेटजी यूज़ करेंगे, आप खुद देखेंगे आपको 80% प्रॉफिट होता है या नहीं। अभी अगर देखेंगे इसके कैंडल्स, ओ my God, कितने रेड वॉल्यूम बार्स भी आए हुए हैं। तो ये वीक बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये किस तरफ जाएगा, ये आगे वाला वीक ही बताएगा। जैसे कई बार लोग मुझे पूछते हैं कि क्या होने वाला है, मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि मेरे चैनल पर आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस ही मिलता है। कौन कब कितना बेचेगा, सेंटिमेंट्स कब चेंज हो जाएगा, ये कोई नहीं बोल सकता है। बट अगर आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के हिसाब से काम करेंगे तो डेफिनेटली आपका जो लॉस है वो टेन से ट्वेंटी परसेंट ही होता है। ओके, उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स में फॉरवर्ड कीजिए ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुँच सके। और ये मेरी ईमेल आईडी है Raj market analysis at the rate Gmail dot com. कई सारे सब्सक्राइबर मेरे को मेल करके पूछने लगे हैं क्वेश्चन। आपको भी कोई डाउट है या तो आप मेरे कमेंट बॉक्स पे पूछ सकते हैं या तो आप मेरे ईमेल आईडी पे भी पूछ सकते हैं। Thank you very much, have a nice day.